Hello everyone, welcome to Ruchi's cook book. आज मैं लेकर आई हूँ Stuffed Amritsari Kulche की रेसिपी। ये खाने में बहुत टेस्टी होता है, तो चलिए बनाते हैं Stuffed Amritsari Kulcha. Dough बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक परात में वन एंड हाफ कप Maida लिया है। अब इस मैदे को थोड़ा सा फैलाकर बीच में स्पेस बना लेंगे। इसमें डालूंगी नमक स्वादानुसार, two tablespoon sugar, half tablespoon baking powder और साथ में ऐड करूंगी टू टेबलस्पून दही के। थोड़ा सा इसको पहले मैं मिक्स कर लूँगी और उसके बाद मैं यहाँ पर ऐड करूँगी टू टेबलस्पून देसी घी के। आप देसी घी की जगह ऑयल या बटर भी ऐड कर सकते हो। अब अच्छे से हम इन सबको मैदे के साथ मिक्स कर लेंगे। हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है, तब तक मिक्स करना है जब तक इसमें मोयन ना आ जाए। आप देख सकते हो जब मैं इसमें मुट्ठी बंद कर रही हूँ तो ये एक पिन्नी की शेप का बन रहा है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके डो लगा लेंगे। आठ से दस मिनट तक अब हम इसे मसल मसल कर इसका डो रेडी कर लेंगे। हमें इसका डो सॉफ्ट रेडी करना है और इसे बाद में हम दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए कवर करके छोड़ देंगे। दस मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे थोड़ा सा और मसल लेंगे। अब हम इस मैदे को रफली बेल लेंगे। बेलने के लिए मैं यहाँ सूखे मैदे का यूज़ कर रही हूँ। अगर आपका आटा बहुत लूज़ बना है तो आप भी सूखे मैदे का यूज़ कर सकते हो, जिससे ये नीचे नहीं चिपकेगा। हमें इसे पूरी तरह से फैला देना है। अब इसके ऊपर हम लगाएंगे देसी घी। आप चाहें तो बटर या ऑयल कुछ भी लगा सकते हो। साथ में मैं करूँगी सूखे मैदे से डस्टिंग। अब हम इसे दोनों किनारियों से अच्छे से मोड़ कर रोल बना लेंगे। अब इस रोल को मैं आधे घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ दूँगी। जब तक डो रेडी हो रहा है तब तक हम Stuffing बना लेते हैं। Stuffing बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के आलू को बॉईल करके मैश करके यहाँ पर ले लिया है। वन बोल grated Paneer मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ। One bowl finely chopped onion मैंने यहाँ पर ऐड किया है। साथ में मैं ऐड कर रही हूँ टू टेबलस्पून बारीक कटे हुए हरे धनिए के। अब इसमें जाएगा वन टेबलस्पून ज़ीरा, वन टेबलस्पून धनिया जिसको मैंने क्रश करके लिया है, हाफ टेबलस्पून काली मिर्च का powder, half tablespoon chaat masala, one tablespoon Dhania powder, नमक as per taste, one tablespoon garam masala, half tablespoon लाल मिर्च का पाउडर, वन टेबलस्पून आमचूर का पाउडर। आमचूर के पाउडर की जगह आप यहाँ पर अनारदाना को क्रश करके ऐड कर सकते हो। एक हरी मिर्च जिसको बारीक काट के मैंने लिया था। एक टेबलस्पून Red Chilli flakes का। साथ में मैं ऐड कर रही हूँ वन टेबलस्पून कसूरी मेथी, जिसको मैंने अच्छे से क्रश करके ऐड किया है। और साथ में मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करके Stuffing रेडी कर लेंगे।
Stuffing यहाँ पर रेडी हो चुकी है। डो को रेस्ट करते हुए आधा घंटा हो चुका है। अब हम इसे इक्वल पार्ट्स में कट करके लोइयाँ रेडी कर लेंगे।
एक लोई लेकर अब हम उसे चपटा फैला लेंगे और एक कैविटी रेडी कर लेंगे। इस कैविटी में हम अब फिलिंग करेंगे। जैसे हम आलू के परांठे या गोभी के परांठों की Stuffing करते हैं, वैसे ही हम इस कुलचे की Stuffing करेंगे और इसे अच्छे से सील कर लेंगे। आप अच्छे से ज़रूर सील करें, अदरवाइज़ कई बार कुलचा फट जाता है और Stuffing बाहर निकल जाती है। अब हम इसे चकले पर रखकर इसके ऊपर लगाएंगे हरा धनिया और इसे हाथ से ही बेल लेंगे। हल्का हल्का प्रेस करके हमें इसे फैलाना है। जस्ट इन केस अगर आप हाथ से नहीं फैला पा रहे हो तो आप बेलन की हेल्प से भी इसे हल्के हाथों से बेल सकते हो। गैस ऑन करके मैंने तवा रख दिया है जो कि गर्म हो चुका है और यहाँ पर हमारा कुलचा भी बेलकर रेडी हो चुका है। अब इस कुलचे को हम तवे पर डाल देंगे सेकने के लिए। इसे दोनों तरफ से अच्छे से पका लेंगे। ये तवे पर सिक चुका है। अब हम इसे डायरेक्टली फ्लेम पर अच्छे से पका लेंगे। पककर रेडी हो चुका है। अब हम इसके ऊपर डालेंगे बटर। बटर को अच्छे से हम कुलचे के ऊपर फैला लेंगे। मेरे यहाँ पे डेढ़ कप मैदे से सात कुलचे बनकर रेडी हुए हैं। अब हम इस कुलचे को अच्छे से क्रश कर लेंगे। हमारा यहाँ पर Stuffed Amritsari Kulcha बनकर रेडी हो चुका है। Happy eating.